Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की video में हम पढ़ेंगे एक novel roxana the fortunate mistress, जिसे लिखा था danieldefoe ने, जो कि एक English journalist, trader and writer थे। यह उनकी लास्ट नॉवल थी जिसे 1724 में पब्लिश किया गया था। यह स्टोरी है एक वुमेन रोक्साना की, जिसे पहले मजबूरी के कारण और फिर बाद में फेम और फॉर्चून के कारण बहुत सारे अमीर मैन की मिस्ट्रेस बनना पड़ा।
तो इस नॉवल की नरेटर रोक्साना ही है, जो हमें बता रही है कि कैसे उसने अपनी लाइफ में अपने वर्चूज़ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ किया है।
तो नॉवल में रोक्साना को the women कहकर ही डिनोट किया गया है और नॉवल के एंडिंग में हमें पता चलता है कि उसका नाम रोक्साना है।
तो आइए अब हम इसकी स्टोरी को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो रोक्साना का जन्म हुआ था फ्रांस में, लेकिन उसकी फैमिली को उनके रिलीजियस बिलीफ्स के कारण परसिक्यूट किया जा रहा था, मींस प्रताड़ित किया जा रहा था। इसीलिए वो फ्रांस से आकर इंग्लैंड में रहने लगे थे और फिर रोक्साना का बचपन और एडोलसेंस इंग्लैंड में ही बीतते हैं।
तो जब रोक्साना 15 की हो जाती है तो उसकी मैरिज कर दी जाती है। उसका हस्बैंड बहुत ही घमंडी होता है, एरोगेंट पर्सन होता है।
वो उसके सारे पैसे वेस्ट कर देता है और उसे पूरी तरह से पेनीलेस करके उसे छोड़कर चला जाता है। रोक्साना उसके साथ 8 साल रही है और उसके 5 बच्चे हैं। अब इन बच्चों को पालने की रिस्पॉन्सिबिलिटी उस पे ही आ जाती है। तो अब वो अपने सभी रिलेटिव से हेल्प मांगती है, लेकिन कोई भी उसकी हेल्प करने के लिए रेडी नहीं होता। सिर्फ उसकी एक मेड उसकी हेल्प करने के लिए रेडी होती है, जिसका नाम होता है एमी। वो विदाउट वेजेस उसके घर में काम करती है और उसके साथ रहती है। एमी रोक्साना के चिल्ड्रन को उसकी सिस्टर इन लॉ के पास छोड़ने का प्लान भी बनाती है।
तो अब रोक्साना तो पेनीलेस है, उसके पास कोई भी रिसोर्सेज नहीं है अपने बच्चों की अपब्रिंगिंग के लिए।
तो वो एमी की हेल्प से अपने बच्चों को अपनी सिस्टर इन लॉ के पास छोड़ आती है। तो अब बात आती है लैंडलॉर्ड की। जिस घर में रोक्साना रहती है उसके लैंडलॉर्ड ने पहले तो उसकी सारी प्रॉपर्टी, उसके फर्नीचर वगैरह सीज़ कर लिए थे, क्योंकि उसके पास पैसे नहीं बचे थे किराए देने के लिए। लेकिन अब वो सब चीज़ें रोक्साना को लौटा रहा है, क्योंकि उसे लगता है कि इतनी डिफ़िकल्टीज़ को भी रोक्साना स्ट्रांगली फेस कर रही है। तो रोक्साना के लिए लैंडलॉर्ड का एटीट्यूड चेंज हो गया था। तो एमी को लगता था कि इसके पीछे उसका कोई हिडन पर्पज़ है। तो वो इस बारे में रोक्साना से डिस्कस करती है और कहती है कि लैंडलॉर्ड शायद तुम्हें अपनी मिस्ट्रेस बनाना चाहता है। तो अब जैसा एमी ने सोचा था बिल्कुल वैसा ही हुआ। लैंडलॉर्ड अपना सब सामान वगैरह लेकर रोक्साना के रूम में आ जाता है और कहता है कि आज से मैं यहीं पर रहूँगा और हम दोनों हस्बैंड वाइफ की तरह रहेंगे, क्योंकि मेरी वाइफ मुझे छोड़कर चली गई है। अब रोक्साना चाहती तो नहीं थी ये सब, लेकिन अगर वो मना करती तो इतनी सारी फैसिलिटीज़ जो उसे मिल रही थी वो शायद उससे छिन जाती। तो वो मजबूरी में ही सही उसके साथ रहने के लिए रेडी हो जाती है।
तो लैंडलॉर्ड रोक्साना को यकीन दिलाने के लिए यह भी कहता है कि मैंने एक विल लिख दी है कि अगर मैं तुम्हें छोड़कर भी चला गया तो भी सेवन थाउजेंड पाउंड्स तुम्हें मिलेंगे। तो अब रोक्साना को लैंडलॉर्ड के साथ रहते हुए एक दो साल निकल जाती हैं, लेकिन वो प्रेग्नेंट नहीं हो पाती। तो रोक्साना की इस काम में हेल्प करने के लिए एमी लैंडलॉर्ड के साथ सो जाती है
और प्रेग्नेंट हो जाती है। फिर वो थोड़े टाइम बाद एक बच्चे को जन्म देती है। तो अब रोक्साना एमी से उस बच्चे को ले लेती है ताकि सभी को ये लगे कि ये बच्चा उसका है। अब इसके दो सालों बाद रोक्साना को लैंडलॉर्ड से एक बेटी होती है, लेकिन कुछ हफ्तों के बाद ही उस बच्चे की डेथ हो जाती है। इसके कुछ सालों बाद फिर वो एक बेटे को जन्म देती है। तो अब एक दिन लैंडलॉर्ड रोक्साना को पेरिस लेकर जाता है एक बिजनेस ट्रिप पे। तो वहाँ पर रोक्साना को एक बुरा ख्याल आता है कि लैंडलॉर्ड को कोई मार गया है।
अब उसे डर लग रहा है कि ये सच ना हो जाए, तो वो लैंडलॉर्ड से कहती है कि तुम प्लीज़ मुझे छोड़कर कहीं मत जाओ, मेरे पास रहो।
अब लैंडलॉर्ड को काम के सिलसिले में कहीं जाना था, तो उसके पास कुछ प्रेशियस जेम्स होती हैं, कुछ ज्वेल्स होती हैं जो वो रोक्साना को दी जाता है। तो अब रोक्साना का सपना सच हो जाता है क्योंकि वहाँ से जाने के बाद लैंडलॉर्ड पे कुछ चोर अटैक कर देते हैं और फिर इंजरी से उसकी डेथ हो जाती है। इसके बाद जो ज्वेल्स लैंडलॉर्ड ने रोक्साना को दिए थे वो उसे संभाल कर रखती है, उसकी वाइफ से और रिलेटिव से बचाकर अपने पास रखती है। तो वहीं पर वो एक जर्मन प्रिंस के कांटेक्ट में आती है और उन दोनों का एक इलेजिटिमेट अफेयर स्टार्ट हो जाता है। प्रिंस की वाइफ होने के बावजूद वो अपना बहुत सारा टाइम रोक्साना के पास बिताना पसंद करता है और ऐसे रोक्साना उससे भी प्रेग्नेंट हो जाती है। अब प्रिंस रोक्साना को लेकर एक बिजनेस ट्रिप पर इटली जाता है और वहाँ पर रोक्साना को एक टर्किश स्लेव गिफ्ट किया जाता है। वो स्लेव उसे टर्किश कस्टम सिखाता है, टर्किश डांस सिखाता है। इटली में ही रोक्साना एक और बच्चे को जन्म देती है, लेकिन वो एक वीक बच्चा होता है, इसलिए वो ज़्यादा टाइम जी नहीं पाता। अब प्रिंस को पता चलता है कि उसकी वाइफ बहुत बीमार है और वो अपने डेथ बेड पे है। तो प्रिंस को रियलाइज़ होता है कि वो अपनी वाइफ के साथ बहुत गलत कर रहा है, उसे बिल्कुल भी टाइम नहीं दे रहा। तो वो उसे मिलने के लिए रोक्साना को हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चला जाता है।
तो अब रोक्साना वहाँ पर अकेली है और वो सोचती है कि उसे भी इंग्लैंड वापस चले जाना चाहिए, लेकिन उससे पहले वो अपने ज्वेल्स की कीमत पता करना चाहती है।
तो ऐसे वो एक डच मर्चेंट के कांटेक्ट में आती है जो उसे एक जूइश मर्चेंट के पास लेकर जाता है। तो वो मर्चेंट इन ज्वेल्स को देखकर कहता है कि ये तो चोरी के हैं, कुछ साल पहले इनकी चोरी हो गई थी, और वो चोरी का ब्लेम रोक्साना पे लगाता है और कहता है कि मैं तुम्हें अरेस्ट करवा दूंगा। तो डच मर्चेंट की हेल्प से रोक्साना वहाँ से बचकर निकल जाती है और हॉलैंड में पहुँच जाती है। तो अब डच मर्चेंट भी हॉलैंड में पहुंच जाता है और वो रुखसाना से मिलता है। वो उससे काफ़ी अट्रैक्टेड है और वो उससे शादी करना चाहता है, लेकिन रुखसाना शादी के लिए मानती नहीं है, तो वो उसे प्रेग्नेंट कर देता है। वो उसे इंसिस्ट करता है कि अगर तुम मुझसे शादी नहीं करोगी तो ये बच्चा इलेजिटिमेट कहलाएगा, लोग इसे बास्टर्ड बोलेंगे। लेकिन इन सब बातों का रुखसाना पर कोई असर नहीं है और वो अपने डिसीजन पर फर्म रहती है। तो अब रोक्साना इंग्लैंड लौट आती है। वो एक मॉल में इन्वेस्ट करती है क्योंकि अब उसके पास बहुत सारे पैसे हैं। बहुत रिच मैन के साथ उसके अफेयर्स रहे हैं, तो उसके पास वेल्थ की कोई कमी नहीं है अब वो वहाँ पे एक पार्टी ऑर्गेनाइज़र बन जाती है। उसकी पार्टीज़ बहुत फेमस होती हैं क्योंकि वो टर्किश ड्रेस पहनकर टर्किश डांस करती है। तो ऐसे ही उसकी पॉपुलैरिटी बहुत बढ़ जाती है और इसके बाद भी वो एक ओल्ड मैन और एक किंग की मिस्ट्रेस बनती है। अब रोक्साना के पास फेम बहुत है, पैसा बहुत है, लेकिन उसका स्टेटस, उसकी रेपुटेशन क्या है सिर्फ एक मिस्ट्रेस की। वो इस लाइफ से थक गई है और इसे छोड़कर एक सिंपल लाइफ जीना चाहती है। अब वो आउटस्कर्ट्स में एक न्यू घर ले लेती है, वहाँ पर वो एमी के साथ रहती है। वो न्यू फ्रेंड्स भी बनाती है और एक अच्छी लाइफ जी रही है। वो उन सभी लोगों से दूर है जो उसे जानते हैं
या फिर उसे हार्म करना चाहते हैं।
तो वहाँ पर फिर उसे वही डच मर्चेंट मिलता है और वो अब भी उससे शादी करना चाहता है। तो रुखसाना को कहीं ना कहीं रियलाइज़ होता है कि इस मर्चेंट ने मेरी बहुत हेल्प की है, तो ये शायद मेरे लिए सही चॉइस है और वो उससे फाइनली मैरिज कर लेती है। अब उसकी शादी हो गई है और उसको एक डर सता रहा है कि कहीं उसका कोई बच्चा उसके सामने ना आ जाए तो फिर उसकी रेपुटेशन का क्या होगा। और इन सब चीज़ों से बचने के लिए वो डच मर्चेंट के साथ हॉलैंड में जाकर रहने लगती है। लेकिन अब फिर से उसका ख्याल, उसका सपना सच हो जाता है। उसकी एक बेटी सुजैन उसके सामने आ जाती है। यहाँ पर नॉवल में ये भी बताया गया है कि रुखसाना का रियल नेम भी सुजैन ही है। तो सुजैन के आ जाने से रुखसाना को बहुत डर लग रहा है, लेकिन एमी उसे कहती है कि मैं तुम्हारी रेपुटेशन ख़राब नहीं होने दूंगी और इसके लिए चाहे मुझे सुजैन का मर्डर भी करना पड़ जाए तो मैं यह काम भी कर दूंगी। तो ये नॉवल एक अनफिनिश्ड नोट पे ख़त्म होती है। इसके बाद ये क्लियरली नहीं बताया गया कि एमी सच में सुजैन को मार देती है या नहीं। नॉवल के एंडिंग में रुखसाना यह कहती है कि भगवान उसे उसके बुरे कामों के लिए माफ़ करे। तो ये बात इंडिकेट करती है कि शायद एमी ने रुखसाना की रेपुटेशन के लिए सुजैन का मर्डर कर दिया था। तो अभी रुखसाना हॉलैंड में अपने हस्बैंड के साथ रह रही है, लेकिन वो अपने सभी बुरे कामों के लिए रिपेंट ज़रूर करती है। तो यहीं पर हमारी नॉवल होती है ख़त्म। अगर आपको इसकी स्टोरी समझ में आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।